टीम इंडिया के मौजूदा सलामी बल्लेबाज KL Rahul बेहद खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं। 2022 के Asia cup में अभी तक खेले गए दो मुकाबलों में KL Rahul का बल्ला खामोश रहा है। 27 अगस्त को भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए मैच में KL Rahul पहली ही गेंद पर बिना खाता खोले आउट हो गए। वहीं हांगकांग जैसी छोटी टीम के खिलाफ भी इस 30 वर्षीय खिलाड़ी ने एक धीमी पारी खेलते हुए 39 गेंदों पर सिर्फ 36 रन बनाए। ऐसे में टीम इंडिया को Asia cup के निर्णायक मुकाबलों के लिए एक ऐसा सलामी बल्लेबाज चुनना होगा जो टीम को जबरदस्त शुरुआत दे सके। आज हम ऐसे 4 खिलाड़ियों के बारे में बताएंगे जो ओपनिंग के लिए KL Rahul से बेहतर विकल्प साबित हो सकते हैं। पहला नाम है Surya kumar yadav. टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज Surya kumar yadav पिछले कुछ समय से बेहद शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। यह 31 वर्षीय खिलाड़ी किसी भी पोजीशन पर बल्लेबाजी करने के लिए सक्षम है। अभी हाल ही में वेस्टइंडीज के खिलाफ खेली गई T20I series में सूर्या ने सलामी बल्लेबाजी करते हुए जबरदस्त प्रदर्शन दिखाया था। बतौर ओपनर बल्लेबाज Surya kumar yadav ने 4 पारियों में 33.75 की औसत और 168.75 की स्ट्राइक रेट से 135 रन बनाए हैं, जिसमें 76 रनों की बेहतरीन पारी भी शामिल है। उनके इन आंकड़ों को देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि Surya kumar yadav ओपनिंग में राहुल से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और उनकी मौजूदा फॉर्म भी बेहतरीन है। अगला नाम है Deepak Hooda. टीम इंडिया के युवा बल्लेबाज Deepak Hooda ने आयरलैंड के खिलाफ खेली गई T20I series में एक शानदार शतकीय पारी खेली थी। दीपक शुरुआत से ही बड़े बड़े शॉट लगाने की काबिलियत रखते हैं। इस 27 वर्षीय खिलाड़ी ने अब तक 9 T20I match खेले हैं, जिसमें उन्होंने 54 की शानदार औसत से 274 रन ठोके हैं। दीपक ने अभी तक एक बार सलामी बल्लेबाजी की है, जिसमें उन्होंने 29 गेंदों पर 47 रन जड़े थे। ऐसे में कप्तान रोहित शर्मा Deepak Hooda को KL Rahul की जगह ओपनिंग का मौका दे सकते हैं। इस लिस्ट में अगला नाम है Rishabh Pant. भारतीय टीम के विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh Pant को अभी तक Asia cup में बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला है। पाकिस्तान के खिलाफ पंत की जगह दिनेश कार्तिक को टीम में शामिल किया गया था। हांगकांग के खिलाफ ऋषभ ने टीम में जगह तो बनाई, लेकिन उन्हें बैटिंग करने का मौका नहीं मिला।
बाएं हाथ के इस खिलाड़ी ने कुछ मौकों पर T20I cricket में भारत के लिए सलामी बल्लेबाजी का किरदार निभाया है। हालांकि उन्हें खुद को बतौर सलामी बल्लेबाज साबित करने के ज़्यादा मौके नहीं मिले हैं। वह ज़्यादातर मध्य क्रम में ही बल्लेबाजी करते हुए देखे गए हैं। लेकिन पंत के पास निडर होकर खेलने की क्षमता है और वह पावर प्ले में काफ़ी खतरनाक साबित हो सकते हैं। राहुल शुरुआत में धीमा खेलते हैं, इस वजह से पंत एक ओपनर के तौर पर अच्छा विकल्प हो सकते हैं। इस सूची में पहले और सबसे बेहतर विकल्प भारतीय टीम के दिग्गज बल्लेबाज Virat kohli मौजूद हैं। कोहली ने आईपीएल में कई मौकों पर अपनी टीम आरसीबी के लिए ओपनिंग करते हुए ढेरों सारे रन बनाए हैं। वहीं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भी उन्होंने 8 T20 पारियों में भारत के लिए ओपन करते हुए 39.71 की औसत और 148.66 की स्ट्राइक रेट से 278 रन बनाए हैं, जिसमें उनके बल्ले से 2 अर्धशतक भी निकले हैं। विराट के आंकड़े दर्शाते हैं कि वह बतौर ओपनर काफी सफल हुए हैं। ऐसे में वह ओपनर के तौर पर KL Rahul की जगह ज्यादा बेहतर विकल्प लगते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये खबर पसंद आई तो इस खबर को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।